सरकार महिलाओं की सुरक्षा के लिए कितने भी कानून क्यों न बना ले, लेकिन महिलाएँ और आम आदमी कहीं पर भी सुरक्षित नहीं है, चाहे वह पुलिस कस्टडी हो अथवा बाहर, दिल्ली हो या फिर उत्तर प्रदेश। ताज़ा मामला उत्तर प्रदेश के अमेठी ज़िले के अमेठी कोतवाली क्षेत्र से प्रकाश में आया है, जहाँ पर गुंगवाच ग्राम सभा की ग्राम प्रधान आशा तिवारी पूरे तिवारी का पूर्वा स्थित अपने निजी निवास पर मौजूद थी। तभी कल देर शाम करीब साढ़े नौ बजे बाइक सवार दो अज्ञात नकाबपोश बदमाश एक ही बाइक पर सवार होकर पहुँचे। बताया जा रहा है कि एक बदमाश घर के बाहर खड़ा था, तभी दूसरा नकाबपोश बदमाश घर में घुसकर भद्दी भद्दी गालियाँ देते हुए ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगा। नकाबपोश बदमाश बाउंड्री वाल का बड़ा सा दरवाज़ा कूदकर घर के अंदर दाखिल होने और फायर करने का पूरा वीडियो ग्राम प्रधान के घर पर लगे सीसी कैमरे में कैद हो गया। इसी ग्राम सभा के राजापुर गाँव में एक वर्ष पहले एक ही परिवार के एक साथ चार लोगों के हुए हत्याकांड मामले में ग्राम प्रधान आशा तिवारी के घर पर amethi police का एक सिपाही रात्रि नौ बजे से सुबह तक सुरक्षा ड्यूटी करता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि रात्रि लगभग साढ़े नौ बजे रात को यह घटना हुई, लेकिन जिस सिपाही की ड्यूटी थी वह नौ बजे से थी, पर वह मौके पर नहीं पहुँचा था, जिसका लाभ लेते हुए नकाबपोश बदमाश बाउंड्री वाल का गेट फांद कर कैंपस में घुसे और ताबड़तोड़ फायरिंग की। उस समय घर में ग्राम प्रधान आशा तिवारी और उनकी पुत्री अनुपम तिवारी ही मौजूद थी, जिन्होंने खुद को घर के अंदर कैद कर अपने को सुरक्षित किया। नकाबपोश बदमाश गाली देते हुए दरवाजे पर भी फायरिंग की है, जिसका वीडियो सीसीटीवी फुटेज के आधार पर वायरल हो रहा है। आनन फानन में बदमाश गाली देते हुए गेट फांद कर वापस चले गए। बेटी अनुपम तिवारी के द्वारा पूरी घटना की सूचना अमेठी कोतवाली को दी गई। थोड़ी ही देर में अमेठी कोतवाली पुलिस ने मौके पर पहुंचकर खोखा कारतूस बरामद करते हुए पीड़िता से तहरीर प्राप्त कर मुकदमा पंजीकृत किया और सीसीटीवी फुटेज के सहारे नकाबपोश बदमाशों का पता लगाने में जुटी हुई है।
कल हुई इस घटना से ग्राम प्रधान और उनकी बेटी अत्यंत डरी और सहमी हुई है। उनका कहना है कि मेरे ऊपर जानलेवा हमला हुआ है, जबकि पुलिस के द्वारा जानलेवा हमले जैसी गंभीर धाराओं में मुकदमा पंजीकृत नहीं किया गया है। ऐसे में पंजीकृत मुकदमे में आवश्यकता अनुसार धाराओं को बढ़ाते हुए नकाबपोश बदमाशों को ढूंढकर तत्काल उन्हें गिरफ्तार करते हुए जेल भेजा जाए, जिससे हम लोग सुरक्षित हो सकें। जब तक यह बदमाश बाहर घूम रहे हैं, तब तक हम लोगों की जान पर निरंतर खतरा बना हुआ है। कभी भी इस तरह के घटना की पुनरावृत्ति हो सकती है। ऐसे में amethi पुलिस से अनुरोध है कि तत्काल घटना का खुलासा करते हुए संबंधित दोषी को जेल भेजने की कृपा करें।
मैं ग्राम प्रधान आशा तिवारी गुंगवाच की लड़की हूँ। मेरा नाम अनुपम तिवारी है। कल रात मेरे घर के सामने मेरे गेट पर एक, एक बाइक सवार पे दो लोग आते हैं और वो दरवाज़ा खटखटाते हैं दरवाज़ा खोलने के लिए। तब काफ़ी रात हुई रहती है तो मैं सोचती हूँ कि अपनी मम्मी से पूछ लेती हूँ। तो मैं अपनी मम्मी से जैसे पूछने के लिए अंदर आती हूँ तो मैं देखती हूँ कि वो गेट लांघ कर वो घर के अंदर आ रहे हैं। तब अपनी मम्मी को लेकर मैं घर के अंदर घुस जाती हूँ और वो फायरिंग करते हुए जान लेने की नीयत से वो अंदर फायरिंग करते हुए अंदर आते हैं और हमारे घर पर और मेरे घर के अंदर फायरिंग करते हैं गोली से। तो फिर इसके बाद क्योंकि हर सुबह हर रात में नौ बजे करीब पुलिस हमारे यहाँ ड्यूटी करने आती है, तो कल रात में लेट हो गया था, पुलिस हमारे यहाँ नहीं आई थी, नहीं तो शायद ये घटना नहीं होती। तो हम लोग अंदर घुस जाते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा गाली गलौज करके जान से मार देने की नीयत से आते हैं, जान से मार लेने की धमकियाँ देते हैं। ये सब करके वो वापस चले जाते हैं। तब हम लोग थाना प्रभारी को फ़ोन भी करते हैं कि हमारे घर पे ऐसी ऐसी घटना हो गई है। तो कुछ समय बाद पुलिस हमारे घर पर आती है और वो सारी सीसीटीवी फुटेज में शायद हमारे घर पे पूरा रिकॉर्ड था, तो उसको लेकर जाती है और उन्होंने उनको हम एक तहरीर देते हैं जो उन्होंने हमसे मतलब हम लोग काफ़ी ज़्यादा बका गए थे और परेशान थे इस घटना को लेकर। तो वो जैसे बोलते हैं वैसे हम तहरीर को लिखकर उनको दे देते हैं। तो उसमें कुछ चीज़ें हमारी मेंशन नहीं की गई हैं, जो चीज़ हम चाहते थे कि जैसे जैसे हमारे साथ घटनाएं हुई हैं, जो चीज़ हम नहीं समझ पाए क्या हमें लिखवाना है क्या नहीं, जैसे पुलिस वाले हमको बोले वैसे हमने उसमें लिख दिया है। तो उन लोग वो लोग अभी तक पकड़े भी नहीं गए हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि आए दिन हमारे परिवार के साथ ऐसी घटनाएं हो सकती हैं।
कल दिनांक 30 पाँच 2023 को आशा तिवारी ग्राम गुंगवाच में एक घटना घटी थी जिसमें आरोप लगा था कि कोई व्यक्ति बाउंड्री कूद करके फायर किया है, जो सीसीटीवी कैमरे में भी आ रहा है, जिसके आधार पर एक अज्ञात का मुकदमा 130 बटा तेईस पंजीकृत किया गया है। सीसीटीवी फुटेज और संदिग्धों की जांच करते हुए विवेचना प्रचलित।